नेता, मेरे गुरू अर्विन केजरिवाल जी का धन्यवाद करना चाहती हूँ, जिनों ने मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी और इस जिम्मेदारी के लिए मुझे भरोसा किया। यह सिर्व आम आद्मी पार्टी में हो सकता है, अर्विंद केजरीवाल जी के नित्रित्व में हो सकता है, कि एक first time politician एक राज्य की मुख्यमंत्री बना, मैं एक सामान्य परिवार से आती हूँ, शायद किसी और पार्टी में होती, तो चुनाव की टिकेट भी नहीं में होती, लेकिन अर्विंद केजरीवाल जी ने मुझे भरोसा किया, मुझे विधायक बनाया, मुझे मंत्री बनाया, और आज मुख्यमंत्री बनने की जिम्मेदारी दी है, मैं खुश हूँ, कि अर्विंद केजरीवाल जी ने मुझे पर इतना भरोसा किया, लेकिन जितना सुख आज मेरे मन में है, आज इससे बहुत जादा दुख भी मेरे मन में, दुख इसलिए, कि दिल्ली के लोग्प्रिय मुख्यमंत्री, मेरे बड़े भाई, अर्विंद केजरीवाल जी आज इस्तीफा दे रहे हैं, मैं आज ये जरूर कहना चाहती हूँ, आम आदमी पार्टी के सभी विधायकों की तरस से, दिल्ली की दो करोड जनता की तरस से, कि दिल्ली का एक ही मुख्यमंत्री है, और उस मुख्यमंत्री का नाम अर्विंद केजरीवाल है, भारतिय जनता पार्टी ने पिछले दो साल से, अर्विंद केजरीवाल जी को परिशान करने की, उनके खिलाव शड़ियंत्र रचने की कोई कसर नहीं छोड़ी, एक ऐसा आदमी, जो अपनी I.R.S. कमिशनर की नौकरी ठुकरा सकता था, एक ऐसा आदमी जो एक नई पुलिटिकल पार्टी से पहली बार चुनार लड़के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे सकता था, ऐसे आदमी पर, ऐसे इमानदार आदमी पर, भारतिय जन्ता पार्टी ने भष्टाचार के आरोप लगाई, जूटे केस किये, फरजी केस किये, अपनी एजनसीज, E.D. को, C.B. को उनके पीछे छोड़ दिया, उनको जूटे मुकदमे में छे महीने तक जेल में रखा, आखिर कर सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें जमानत दी, और सुप्रीम कोर्ट ने सिर्व उनको जमानत नहीं दी, Supreme Court ने केंदर सरकार के मुँपे तमाचा मारा उनकी एजनसीज के मुँपे तमाचा मारा उनने कहा कि इनकी एजनसीज केंदर सरकार की एजनसीज एक किंजरे में पैद कैद तोते की तरह हैं और अर्विंद केजरीवाल जी की गिरफतारी गलत थी अगर अर्विंद केजरीवाल जी की जगां कोई और मुख्यमंतरी होता कोई और नेता होता तो वो दो मिनट नहीं सोचता मुख्यमंतरी की कुर्सी पे बैठने के बारे लेकिन अर्विंद केजरीवाल जी ने वो किया जो आज तक इस देश का इतिहास तो छोड़िए शायद दुनिया के इतिहास में किसी नेता ने ना किया हो उन्हों ने कहा कि मेरे लिए सिर्फ सुप्रीम कोट का फैसला काफी नहीं है मैं जन्ता की अदालत में चाहूंगा जब दिल्ली की जन्ता मुझे कहेगी मुझे नहीं लगता कि हमें लोककंत्र के इतिहास में ऐसा कोई त्याग का उधारन मिलेगा जो आज अर्विन केजरिवाल जी ने देश के सामने रखा है दिल्ली भर में लोग बहुत दुखी हैं अर्विन केजरिवाल जी के स्तीफ़ से कर शाम मुझे एक बुज़र्ग महिला मिली जब उन्हें खबर मिली थी कि अर्विन केजरिवाल जी ने इस्तीफ़ा दे दिया है वो रोने लग गई उन्होंने कहा कि वो मेरे बेटे की तरह है उसको इतना परेशान किया है उसको इतना परेशान किया है जूटे केस लगाए और उन्हें भुज़र्ग महिला ने कहा कि मैं घर घर जाओंगी मैं घर घर जाके लोगों को कहूंगी कि मुझे अपने बेटे को ही मुख्यमंत्री बनाना है तो आज सभी दिल्ली वाले ये प्रण ले रहे हैं सभी दिल्ली वाले इतने गुस्सा है भार्तिय जन्ता पाटी के शडियंत्र से नाराज है और अपने बेटे, अपने भाई अर्विंद केजरीवाल जी को फिर से दिल्ली का मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं क्यूं देखना चाहते हैं अर्विंद केजरीवाल जी को फिर से मुख्यमंतरी क्योंकि उन्हें पता है कि अर्विंद केजरीवाल ही ऐसे इमानदार मुख्यमंतरी हैं जिनकी वज़े से उन्हें फ्री बिजली मिली है उन्हें पता है कि अगर अर्विंद केजरीवाल जैसे इमानदार व्यक्ति मुख् उनको पता है कि अर्विंद केजरीवार जी इमांदार वक्त्थी अगर मुख्यमंत्री नहीं रहे तो जो हस्पटालों में सरकारी हस्पटालों में अच्छा इलाज मिलता है, मुफ्ध दवाईयां मिलती हैं वो बंद हो जाएगी उन्हें पता है कि अगर अर्विन केजरीवाल जी मुख्यमंतरी नहीं रहे तो मुखला क्लिनिक बंद हो जाएगी अर्विन केजरीवाल मुख्यमंतरी नहीं रहे तो दिल्ली में महिलाओं की फ्री बस यात्रा बंद हो जाएगी कि बुजर्गों की तीर्थ यात्रा बंद हो जाएगी क्योंकि उन्होंने देखा है कि भार्तिय जन्ता पार्टी की 22 राज्यों में सरकार है किसी एक राज्य में भी वो फ्री बिजली अच्छे स्कूल अच्छे हस्पताल मुहला क्लिनिक फ्री बस यात्रा नहीं दे पाते है और एक इमानदार अर्विंद केजरीवाल है जो दिल्ली के लोगों को इतना कुछ देता है तो दिल्ली के लोग आम आदमी पार्टी के विधायक और मैं अगले कुछ महीनों तक चुनाव तक मुख्यमंत्री होने के नापे अब एक ही उद्वेश से काम करेंगे के हमें अर्विंद केजरीवाल जी को फिर से दिल्ली का मुख्यमंत्री बनाना जब तक मैं इस बड़ी जिम्मेदारी को समभाल रही हैं मेरा एक ही मकसद रहेगा मुझे पता है कि भार्टी जन्ता पाटी अपने एलजी साहब के त्रू दिल्ली वालों के खिलाफ शडियन्त रर्चेगी मुझे पता है कि वो दिल्ली वालों की फ्री बिजली रोकने की कोशिश करेंगे मुझे पता है वो दिल्ली वालों के हस्पताल में त्री दवाईयां रोकने की कोशिश करेंगे मुझे पता है वो महला क्लिनिक बंद करने की कोशिश करेंगे मुझे पता है वो सरकारी स्कूलों को खराब करने की कोशिश करेंगे तो अगले कुछ महीने तक जब तक ये जिम्मेदारी मेरे पास है मैं दिल्ली की लोगों की रक्षा करने की कोशिश करूँगी और अर्वन केजरिवाल जी के मार्थ दर्शन में दिल्ली की सरकार चलाओगी मेरा अपने सभी कारेकरताओं से, सभी विधायक साथियों से दिल्ली के लोगों से बस एक ही अनुरोब है आप मैंसे कोई मुझे बढ़ाई मत पीचिएगा आप मैंसे कोई मुझे माला मत पहनाईएगा क्योंकि मेरे लिए और मुझे लगता है सभी दिल्ली वालों के लिए ये एक बहुत दुख की घड़ी है कि दिल्ली के चहेते मुख्यमंत्री को आज मैं आज इस्तीफा दिया है मैं एक बार फिर अर्विन केजरिवाल जी का धन्यवाद करती है और मैं दिल्ली के लोगों की तरह से फिर से एक बार ये कहूंगी कि वो जल्द ही आने वाले चुनाव के बाद अर्विन केजरिवाल जी को अपना मुख्यमंत्री दिखाएगा